ஏற்பாடு செய்த பின் சீரமைப்பு பணிகளை தொடர வேண்டும் என்று கேட்டுக்கொள்கிறேன். நன்றி.
Shri Raju Bista.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर, इस महत्वपूर्ण विषय पे आपने मुझे बोलने का समय दिया। और हमारे जैसे क्षेत्र विशेष करके दार्जिलिंग, कालिम्पोंग, सिलीगुड़ी के लिए और भी महत्व का विषय बन जाता है, क्योंकि हमारे क्षेत्र को पिछले पैंसठ साल से ठगा गया है। हमारे कांग्रेस के साथी, यूपीए के साथी भी हमारे बीच में हैं। पता नहीं कारण क्या रहे होंगे, लेकिन यूपीए के समय में पॉलिसी कुछ ऐसी थी कि जो भी बॉर्डर रीजन है उसकी आ, जो है डेवलपमेंट नहीं करनी, वही अपने आप एक राष्ट्रीय पॉलिसी उन्होंने बना रखी थी। पता नहीं उनके सलाहकार कौन थे। तो मैं आपसे ये भी निवेदन करता हूं सर कि आ, इस दार्जिलिंग क्षेत्र जो चार इंटरनेशनल बॉर्डर से लगा हुआ क्षेत्र है, चाइना, भूटान, बांग्लादेश और नेपाल से लगता हुआ ये एरिया है, थोड़ा समय आप हमको जरूर अधिक दें। सबसे पहले तो मैं आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी और नितिन गडकरी जी का बहुत आभार व्यक्त करता हूं कि आप लोगों के मार्गदर्शन में और लीडरशिप में पिछले सात सालों से नॉर्थ ईस्ट जैसे क्षेत्र या बॉर्डर के जितने भी रीजन है, हिमालय रीजन में बहुत तेजी से विकास हो रहा है और वो सब आंकड़े भी हमारे समक्ष उपस्थित है जो उसको सत्य करती है। और हमारे मंत्री नितिन गडकरी जी हमेशा एक बात बोलते हैं, बहुत हम सबको प्रेरणा मिलती है। आ, लोग कहते हैं कि अगर हमारा देश विकसित होगा तभी हमारी सड़कें अच्छी बनेंगे, लेकिन वो हमेशा एक बात कहते हैं कि अगर हम अच्छी सड़क बना सकते हैं तो देश अपने आप जरूर विकास करेगा। सर, जैसा कुछ सांसदों ने कहा कि अमेरिका के बाद दूसरा सबसे बड़ा विश्व का सड़क नेटवर्क भारत का है और पैंसठ परसेंट के आसपास जो है गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन हम सड़क के माध्यम से करते हैं और आज भी 90 परसेंट से ज्यादा पैसेंजर जो है ट्रैफिक सड़क के माध्यम से ही होती है। 2013-14 तक जहां रोज 12 किलोमीटर की सड़क बनती थी, आज 37 किलोमीटर तक हम पहुंच गए हैं और पिछले सात सालों में 300 परसेंट से ज्यादा की वृद्धि इसमें हुई है। अगर इसी तेजी से हम आगे बढ़े तो एक दिन हम अमेरिका को भी पीछे छोड़ देंगे। आप देखिए सर, पैंसठ साल तक जब यूपीए या कांग्रेस का शासन रहा तो देश में करीब नब्बे हजार किलोमीटर का नेशनल हाईवे था। आज सात साल में बढ़ करके डेढ़ लाख किलोमीटर का हो गया है। ये आप में अपने आप में दर्शाता है कि किस तेजी से यह सरकार जो है काम कर रही है और आ, सरकार के साथ साथ इस मंत्रालय से जुड़े हुए सभी अधिकारियों का भी मैं बहुत आभार व्यक्त करना चाहूंगा। इतना ही नहीं sir, green environment, green technology को भी बढ़ावा दे रहे हैं जिससे कार्बन फुटप्रिंट कम हो। ग्रीन एक्सप्रेस हाईवे बन रहे हैं, गति शक्ति के बारे में बताया गया, सीमलेस ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा देना और साथ ही ये मुझे लगता है एक बहुत बड़ा क्रांतिकारी जो है ये एक उपयोग होगा।
आ, मैं बात करना चाहूंगा कुछ दार्जिलिंग और कुछ बंगाल के विषय में। सर, जैसा मैंने आपको बताया कि बॉर्डर के रीजन आज बहुत तेजी से विकास हो रहे हैं, नॉर्थ ईस्ट में भी बहुत तेजी से विकास हो रहा है। इसके कारण नॉर्थ ईस्ट में पीस भी हो रहा है, डेवलपमेंट भी हो रहा है और आने वाले समय में पूरे देश के लिए ग्रोथ इंजन का काम जो है नॉर्थ बंगाल या नॉर्थ ईस्ट का क्षेत्र अवश्य करने वाला है। आ, सर, कुछ योजनाएं जो मेरे क्षेत्र में चल रहे हैं, मैं उसके बारे में कुछ आपके माध्यम से मंत्री जी से निवेदन करना चाहूंगा कि इन सब कामों में बहुत तेजी लाने की आवश्यकता है। और इस विषय को रखने से पहले एक विषय मैं और आपके माध्यम से करना चाहूंगा कि करीब डेढ़ लाख करोड़ के आसपास की योजनाओं के ऊपर में पश्चिम बंगाल में आज काम चल रहा है। और हमने ये देखा सर, इसको महसूस भी किया कि पश्चिम बंगाल में जब तक 10 परसेंट से ज्यादा कमीशन अगर कॉन्ट्रैक्टर नहीं देता तो कोई भी काम होता नहीं है। मुझे लगता है डेढ़ लाख करोड़ में अगर मंत्रालय ठीक से जो है देखरेख करे तो पंद्रह हजार करोड़ से ज्यादा हिंदुस्तान का पैसा हम बचा सकते हैं। सर, हमारे क्षेत्र में 717 ए जो कालिम्पोंग से होते हुए सिक्किम गैंगटोक तक जाता है, करीब 2400 करोड़ की योजना पे काम चल रही है और ये काम ठीक ठाक तरीके से चल रहा है, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि इसमें और तेजी लाया जा सकता है। दूसरा सर, एशियन हाईवे घोषपुर से लेकर के बागडोगरा चार लेन की सड़क बन रही है, 2022 तक कंप्लीट होनी है, समय बहुत थोड़ा है, इसको थोड़ा और फास्ट करना पड़ेगा। एन एच थर्टी फोर रायगंज से दालखोला चार लेन करीब हजार करोड़ की ये योजना है। इसी तरह सर, सिलीगुड़ी के अंदर में, सिलीगुड़ी शहर हिमालय के गोद में बसा हुआ मुझे लगता है भारत का सबसे सुंदर शहर है, लेकिन आज वो पूरा शहर बैठ चुका है ट्रैफिक की समस्या की वजह से और छोटी छोटी सड़कों की वजह से। और हम पश्चिम बंगाल से हम उसकी अपेक्षा भी नहीं रख सकते क्योंकि ऑलरेडी जो है लक्ष्मी हमसे रूठी हुई है और ममता दीदी के कारण जो है आज छह लाख करोड़ के कर्ज के ऊपर में पश्चिम बंगाल बैठा हुआ है। सर, एक योजना आपने जो है इसकी स्वीकृति दी है, मैं इसके लिए पहले तो बधाई देता हूं मंत्रालय को। बालासन ब्रिज से लेकर के सेवक आर्मी कैंटोनमेंट एरिया तक साढ़े बारह किलोमीटर का जो है फोर लेन या कहीं कहीं सिक्स लेन जो है एलिवेटेड रोड बनना है। करीब इसके लिए 990 करोड़ रुपए की स्वीकृति जो इसी बजट में हुई है। मैं चाहता हूं सर ये काम जल्द से जल्द हो और इसके कारण सिलीगुड़ी का करीब 80 परसेंट जो ट्रैफिक की समस्या है वो हमारी अच्छी हो जाएगी। इसी तरह सर आज देखिए दार्जिलिंग जाने के लिए सिलीगुड़ी से जो रोड जाता है, सारे रोड जाकर के आधे रोड यानी करशंग में मिल जाते हैं, उसके बाद एक ही रोड होता है और ये अंग्रेज के समय से वही रोड बना हुआ है। हमने एक मांग की थी कि दार्जिलिंग तक पहुंचने के लिए सिलीगुड़ी से अल्टरनेटिव एक हाईवे बने, उसका जो है अभी डीपीआर स्टेज पे है। मैं चाहूंगा कि उसका भी काम जल्द से जल्द हो। सर, इसी तरह से जो है।
एन एच टेन जो कालिम्पोंग और सिक्किम को जोड़ता है, और ये रोड आप इसी रोड को उपयोग करते हुए चाइना बॉर्डर तक भी आप जाते हैं, लेकिन एन एच टेन की इतनी खस्ता अवस्था है आज, क्योंकि एक तरफ जो है तीस्ता नदी बहती है और नदी के कारण सड़क जो है विलुप्त होती जा रही है और मंत्रालय ने करीब ग्यारह सौ पचहत्तर करोड़ रुपए के खर्च से जो है बावन किलोमीटर की एक सड़क बनाने की योजना भी रखी है। मैं चाहूंगा इस पे भी बहुत तेजी लाने की आवश्यकता है। सर, इसी एन एच टेन में आगे चल के जब एक कोरोनेशन ब्रिज आता है और मंत्री जी हमारे बीच में बैठे हुए, उनको ये अच्छे से जानकारी है, ये अंग्रेज का बना हुआ कोरोनेशन ब्रिज सौ साल हो गया सर, और कभी भी जो है ये किसी बड़ी घटना को अंजाम दे सकता है और बहुत ही खस्ता अवस्था में ये कोरोनेशन ब्रिज है और मंत्रालय ने इसकी भी स्वीकृति दी है। मैं चाहूंगा कि ये करीब ग्यारह सौ करोड़ के बजट से जो बनने वाला पुल है करीब साढ़े छह किलोमीटर का, ये भी जल्द से जल्द हो। सर, एक और घोषणा इस बार नितिन गडकरी जी ने की है, गोरखपुर से लेकर के सिलीगुड़ी तक करीब तीस हजार करोड़ रुपए के खर्च से एक जो है ग्रीनफील्ड जो है योजना उन्होंने स्वीकृति दी है। मैं चाहूंगा सर ये भी जितना जल्दी काम हो सके, जिससे भारत के दूसरे क्षेत्रों के साथ हमारी कनेक्टिविटी बहुत हो जाएगी। हमको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा, ये चिकन नेक एरिया है, लेकिन सर डेवलपमेंट नहीं होने के कारण वो चिकन नेक आज बोटल नेक बन गया है और उस बोटल नेक के कारण जब तक आप सिलीगुड़ी या दार्जिलिंग का विकास नहीं कर सकते तब तक आप नॉर्थ ईस्ट में विकास करने की कल्पना मुझे लगता है वो अधूरी रहेगी। इसके साथ ही रेलवे ओवर ब्रिज और अंडर ब्रिज के करीब आठ हजार करोड़ के काम है, वो भी मैं चाहूंगा जल्द से जल्द हो। सर, दो बातें आपके माध्यम से मैं मंत्री जी से रखना चाहूंगा। सर, जैसा मैंने कहा, सिलीगुड़ी शहर आबादी बहुत तेजी से बढ़ रही है और मैंने मंत्री जी से एक निवेदन किया था कि सिलीगुड़ी के चारों तरफ एक रिंग रोड बने जिस तर्ज पे दिल्ली में बना हुआ है, तो इसकी फिजिबिलिटी जो है वर्कआउट हो रहे। मैं चाहता हूं कि ये काम हमारे क्षेत्र के लिए जल्द से जल्द हो। और सर, अंत में एक विषय और है, पर्वत माला योजना, क्योंकि मैं पहाड़ी क्षेत्र से आता हूं और हम सब जानते हैं बहुत कन्वेंशनल ट्रांसपोर्ट के माध्यम से पहाड़ के बहुत सारे क्षेत्रों तक नहीं पहुंचा जा सकता और इस योजना के अंतर्गत तीन स्थान पे दार्जिलिंग में सिंगबाड़ी से लेके सिंगला और बतासे से लेकर के रॉक गार्डन और तुंगसुंग से लेके पांदन तक, आ, मेरी इच्छा है कि हमारे दार्जिलिंग के लिए ये तीन रोपवे बने और इसके कारण जो हमारे Local लोग हैं, सर मैंने पहले ही कहा था बड़ा sensitive Area है सर, बस दो मिनट।
Please conclude. Please conclude.
आ, मैंने आ, आ, मेरी ये इच्छा है सर कि ये अगर ये तीन रोपवे बनते हैं जो तीन से चार किलोमीटर के डिस्टेंस वाले होंगे, इसके कारण सर टूरिज्म भी बढ़ेगा और लोकल हमारे वहाँ के लोग हैं उनको भी उसका बहुत फायदा होगा।
Please conclude in one minute.
और इतना सारा विषय रखने के लिए सर मुझे आपने समय दिया, मैं आपका बहुत आभारी हूं। मैं मंत्री जी से अंत में यही निवेदन करता हूं सर कि खास करके पश्चिम बंगाल को लेकर के केंद्र सरकार से हमारी बहुत अपेक्षा है, क्योंकि हमारी सरकार जैसे हमारे अधीर दा भी यहाँ बैठे हुए हैं सर, कभी भी आज तक तीन साल होने के है कोई दिशा कमेटी की कोई मीटिंग नहीं हुई और कोई भी योजना जो पश्चिम बंगाल में केंद्र सरकार के पैसे से होती है उसकी जानकारी सांसदों को नहीं होती। मैं ये भी चाहूंगा कि सर आपके माध्यम से जो है, क्योंकि speaker sir ने ही ये अनाउंसमेंट किया था, उनकी ये योजना थी कि हमारे यहाँ हर महीने दिशा कमेटी, आपने समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
Shri Brahmanand Reddy, please carry on. Brahmanand Reddy.